दोस्तों, हमारे गन्ने की फसल में बहुत से खेतों में इस समय पोका बोइंग देखने को मिल रहा है और समय रहते इस पर नियंत्रण ना किया जाए तो ये गंभीर रूप ले लेता है और हमारी पैदावार को कम कर देता है, जिससे हमें आर्थिक हानि उठानी पड़ती है। तो दोस्तों, इस पर कैसे नियंत्रण किया जाए, और बहुत से किसानों की ये शिकायत रहती है कि हमारी फसल लंबी हो गई है, हम इसमें घुस नहीं सकते, Spray कैसे करें। तो दोस्तों, आज आपको बताएंगे कि गन्ने की खड़ी फसल में जड़ों में बिखेर कर यदि हम इस दवा को सिंचाई कर दें तो हमारी जो दवा है ये इस रोग पर नियंत्रण करेगी। तो दोस्तों, इसी प्रकार की विभिन्न समस्याओं से संबंधित चैनल पर वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो दोस्तों, जब हम देखते हैं कि हमारी फसल में पोका बोइंग आ गया है या हमारे किसी पड़ोस में आसपास की फसल में पोका बोइंग आ गया है, तब हमें तुरंत इस पर निर्णय लेना चाहिए और इस दवा का प्रयोग करना चाहिए। अब दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि इसकी पहचान क्या है। जब हम अपने खेत में देखते हैं कि जो ऊपरी पत्तियां होती हैं, जो गोप की पत्तियां होती हैं, जो नई नई पत्तियां होती हैं, वो पीली पड़नी शुरू हो जाती हैं और उसमें सिलवटें आनी पड़ जाती हैं, उसमें झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। और ये झुर्रियाँ इस प्रकार की होती हैं जैसे कपड़े को निचोड़ दिया जाए तो उसमें झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। और दोस्तों, उसके बाद ये पत्तियाँ आपस में उलझ जाती हैं और उसके पश्चात इनका गलना शुरू हो जाता है, काला पड़ना शुरू हो जाता है और ये हमारे गन्ने को बहुत नुकसान पहुंचाता है, पैदावार को घटाता है और क्वालिटी भी ख़राब होती है। दोस्तों, इस पर नियंत्रण के लिए आपको एक दवा का इस्तेमाल करना है और इस दवा का नाम है साफिलाइज़र। और इस साफिलाइज़र को आप एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप मिट्टी में मिलाकर और पौधों की जड़ों में बिखेर कर यदि सिंचाई कर देते हैं तो इस पर किसी हद तक कंट्रोल होता है। और ऐसा करने से आपका जो पोका बोइंग है आपके खेत में आने नहीं पाएगा और यदि आ गया है तो इस पर अच्छा नियंत्रण होगा। तो इस प्रकार आप अपनी फसल को इस रोग से बचा सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।